औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोबिया सलीम है। आज मैं आपको Gohar Publishers की जानिब से खुशामदीद कहती हूँ। हमारा मोटो है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. आज हम Gohar Nadaye Urdu जमात अव्वल सबक नंबर चौदह सफ़ा नंबर एक सौ बत्तीस खोलेंगे और वहाँ पर मौजूद हार से जीत तक के सफ़र से मुतल्लिक जो कहानी है वो पढ़ेंगे। अब जल्दी से सफ़ा नंबर एक सौ बत्तीस खोलें। सबने सफ़ा नंबर एक सौ बत्तीस खोल लिया, शाबाश। आपने देखा यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, कितनी खूबसूरत तस्वीर है। ये किसकी तस्वीर है? ये खेल के मैदान की तस्वीर है जहाँ पर बच्चे हॉकी खेल रहे हैं और वहाँ पर एक उस्ताद बच्चों को हार से जीत तक के सफ़र के बारे में बता रहा है। नज़र आ रहा है ना आपको? शाबाश। अब हम देखते हैं कि इस कहानी में क्या बताया गया है। सबसे पहले इस सफ़े पर मौजूद ख़ास अल्फाज हम पढ़ेंगे, जैसे कि सबसे पहला लफ्ज़ क्या है? दुखी। दुखी यानी कि आपको किसी भी काम से आपको दुख पहुंचता है, आप मायूस हो जाते हैं, आपको कोई काम से कोई तकलीफ़ पहुंचती है। इसके अलावा मायूस। अगला वर्ड क्या है? शिकस्त। उससे अगला चूंटी, उससे अगला आखिरकार, उससे अगला मकसद। दोबारा पढ़ते हैं इनको, दुखी, मायूस, शिकस्त, चूंटी, आखिरकार, मकसद। अब हम कहानी की तरफ आते हैं। आप सबने मेरे साथ इस कहानी को पढ़ना है। हमाद स्कूल की हॉकी टीम का कप्तान था। आज वो मैच हार गए थे। हमाद मायूस था, वो किसी से बात भी नहीं कर रहा था। खेलों के उस्ताद साहब ने सबको जमा किया और कहा, आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा। किसी ज़माने में एक बादशाह था। दुश्मन ने उसके मुल्क पर हमला कर दिया। शिकस्त खाने के बाद वो एक नदी के किनारे मायूस होकर बैठ गया। उसने देखा कि एक चूंटी नदी के किनारे से ऊपर आना चाहती है। वो बार-बार कोशिश करती है मगर ऊपर आने से पहले ही नीचे गिर जाती है। बादशाह बैठा देखता रहा। चूंटी बार-बार गिरती मगर हिम्मत ना हारती और फिर कोशिश करने लगती। बादशाह ने देखा कि चूंटी सत्तर बार गिरने के बाद आखिरकार ऊपर चढ़ आई। बादशाह ने दिल में सोचा, ये छोटी सी चूंटी मुझसे बेहतर है।
उसने बार बार शिकस्त खाई मगर हिम्मत न हारी। आखिरकार वो अपने मकसद में कामयाब हो गई। क्यों ना मैं भी हिम्मत से काम लूँ। वो उठा, अपने सिपाहियों को जमा किया और दुश्मन को शिकस्त दी। ये होती है हार से जीत। हमाद कहने लगा, उस्ताद जी मुझे बात समझ आ गई, हम मेहनत करेंगे और अगले सारे मैच जीतेंगे। इसमें आपको पता है इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है? एक छोटी सी चूंटी ने हमें बताया कि जब आप एक दफ़ा हार जाते हो तो हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, बल्कि आपको मज़ीद मेहनत करनी चाहिए, फिर मेहनत करनी चाहिए। आखिरकार अल्लाह ताला आपको जीत के मुकाम तक पहुंचा देगा। आपको पता है इस कहानी में बादशाह कौन था, उसका नाम क्या था? आप सफ़ा नंबर 132 पे देखें, मज़ीद जाने में लिखा है इस बादशाह का नाम। इस बादशाह का नाम अमीर तैमूर था। इसी तरह जैसा कि इस सबक में चूंटी ने हिम्मत नहीं हारी, आपने भी किसी भी काम में हिम्मत नहीं हारनी, चाहे वो काम खेल के मैदान का हो, चाहे वो काम आपके इम्तहानात का हो। अगर आप इम्तहानात में अच्छे नंबर नहीं ले पाते तो आपने हिम्मत नहीं हारनी। ये नहीं सोचना कि मैं अब दोबारा अच्छे नंबर नहीं ले सकता, बल्कि आपने मज़ीद मेहनत करनी है और अच्छे नंबर लेने हैं। ये कहानी आपने अपने घर में अपने वालिदैन को और अपने बहन भाइयों को भी सुनानी है, ताकि उनको भी पता चले कि कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।